अच्छा, आपको होली खेलना पसंद है भागवत?
हाँ जी, हम फूलों की भी होली खेलते हैं और रंग भी, रंग की भी होली खेलते हैं। भगवान श्री कृष्ण को खुश करने के लिए, उनको आनंद आनंद देने के लिए फूलों की होली और रंग की होली खेलते हैं उनके साथ।
नमस्कार, होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ हमारे दर्शकों को। आज हमारे साथ बहुत ही चुलबुले से, नन्हे से, क्यूट से मेहमान आए हैं और उनका परिचय मैं आपसे कराऊंगी। क्या नाम है आपका?
भागवत दास ब्रह्मचारी।
आपको पता है आपके नाम का मतलब क्या है?
हाँ जी।
क्या मतलब है भागवत का?
भगवान का दास।
आप स्कूल जाते हैं?
नहीं, हम स्कूल नहीं जाते क्योंकि वहाँ Bhagavad Gita नहीं सिखाई जाती है, इसलिए हम गुरुकुल जाते हैं, वहाँ Bhagavad Gita सिखाई जाती है।
अच्छा भागवत, ये जो आपने गले में माला पहनी है, आप जाप करते हैं?
ये ये वाली।
हम्म।
हाँ, इससे हम जाप करते हैं, हरे कृष्ण महामंत्र जपते हैं और हरि नाम करते हैं।
जाप करने से क्या होता है?
एक दिन नारद जी ने ब्रह्मा जी से पूछा कि कलयुग के जीवों का उद्धार कैसे होगा, तो ब्रह्मा जी ने कहा हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
अच्छा।
इति षोडशकम नाम नाम कली कलमस्नास्नम न तो परत्र पाया सर्व विदेशु दृश्यते। इसका अर्थ होता है कि हरे कृष्ण महामंत्र का जप और कीर्तन करने से सारे कले को, सारे कलेशों का नाश हो जाता है। उससे बड़ा और कोई मंत्र नहीं है। चाहे आप सारे वेदों को देख लो।
अच्छा, अगर किसी के हृदय में किसी को भगवान को लाना हो, मान लो मेरा मन नहीं लगता अगर भक्ति में, हमारे दर्शकों में से अगर किसी का मन नहीं लगता भक्ति में, कैसे अपने हृदय में कान्हा को लेके आए?
मैं आपको एक श्लोक सुनाता हूँ। सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा यस्य श्रवण मात्रेण हरि चित्रम श्रमाश्रया। इसका अर्थ होता है कि हमें हमें हमेशा भगवान श्री कृष्ण की, भगवान श्री राम की कथाओं का श्रवण करते रहना चाहिए। केवल श्रवण मात्र से ही भगवान श्री कृष्ण हमारे हृदय में प्रवेश कर जाएँगे। इसलिए आप रोज भागवतम पढ़ो, रोज Bhagavad Gita पढ़ो, रोज श्रवण करो, तभी तो आपकी शुद्धि होएगी।
अच्छा, होली आ रही है, आपको पता है हम होली क्यों मनाते हैं?
हाँ जी, तो भगवान श्री कृष्ण की आनंद लेने के लिए और उनकी खुशी के लिए।
क्यों मनाते हैं? हाँ हाँ। प्रहलाद वाली स्टोरी पता है आपको?
हाँ जी, हाँ,
सुनाओगे? सुनाओ।
होली आने वाली है, इसलिए मैं होली को की स्टोरी सुनाऊँगा। प्रहलाद महाराज भगवान विष्णु के बहुत बड़े भक्त हैं। वो हर समय भगवान विष्णु का ध्यान करते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। फिर एक दिन हिरण्यकशिपु ने अपनी बहन होलिका को कहा कि आप जाओ, आपको जो शिव जी ने जो चादर दी है उसको पहन लो, उसको पहन लो और प्रहलाद महाराज जी को चिता पे लेकर बैठ जाना, है ना। फिर वो प्रहलाद महाराज को साथ लेकर चिता पे बैठ गई। फिर जैसे ही आग लगी तो बहुत तेज तूफान आया, बहुत तेज, बहुत तेज, बहुत तेज तूफान आया। आपको पता है, और जो वो चादर थी ना, चादर वो उड़ के प्रहलाद महाराज के पास आ गई, प्रहलाद महाराज के पास आ गई। फिर उससे प्रहलाद महाराज बच गए और होलिका को पूरी तरह जला दिया। इसलिए इससे हमें सीख मिलती है कि भगवान के भक्तों को कभी कष्ट नहीं पहुंचाना चाहिए। भगवान हरि उनके साथ हमेशा खड़े हैं। मैं आपको एक श्लोक भी सुनाता हूँ।
हाँ प्लीज सुनाओ, आपका फेवरेट श्लोक सुनाओ।
मैं आपको एक श्लोक सुनाता हूँ। मारे कृष्ण राखे के, राखे कृष्ण मारे के। इसका अर्थ होता है कि भगवान श्री कृष्ण जिसको मारना चाहे उसे कोई नहीं, भगवान श्री कृष्ण जिसको मारना चाहे उसे कोई नहीं बचा सकता। भगवान श्री कृष्ण जिसको बचाना चाहे उसे कोई नहीं मार सकता।
अच्छा ठीक है, बड़े होकर क्या बनेंगे आप?
मैं प्रभुपाद जैसा बनना चाहता हूँ और Bhagavad Gita का प्रचार करना चाहता हूँ और सनातन धर्म का भी प्रचार करना चाहता हूँ।
बहुत चलते चलते आप हमारे दर्शकों को एक भजन सुनाएंगे?
हाँ जी,
सुनाइए, मैं भी गाऊंगी आपके साथ।
पहले मैं गाऊंगा, तेरा मेरा फिनिश हो जाएगा तब आप गाइएगा।
ठीक है। <laughs>
हरि का भजन करो, हरि है तुम्हारा।
हरि का भजन करो, हरि है तुम्हारा।
हरि का भजन करो, हरि है तुम्हारा।
भागवत में बहुत बुरा गाती हूँ, आप गाइए।
हरि के भजन बिना हरि है नहीं है गुजारा, नहीं है गुजारा। हरे कृष्णा हरि बोल।
हरे कृष्णा हरि बोल। शुक्रिया आपका, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे यहाँ पर पास आने के लिए, हमें होली की महत्ता समझाने के लिए और इतनी अच्छी अच्छी बातें करने के लिए। भागवत नमस्कार।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे।